ओम शांती, बीस दस दो हजार बाइस के बाबा के महावाक्य हैं, मीठे बच्चे, भारत जो साउकार था, वही अब गरी बना है, बाप ही इस गरी भारत को फिर से साउकार बनाते हैं, प्रश्न है, तुम गोप गोपियों में सबसे खुश नसीब कोन और कैसे हैं, उत्तर है, सबसे खुश नसीब वह हैं, जो गोडली ज्यान डान्स करते हैं, वही फिर सत्युग में जाकर प्रिंस प्रिंसज के साथ डान्स करेंगे, ऐसे खुश नसीब बच्चे अभी बाब पर पूरा-पूरा बली चड़ते हैं, कहते हैं, बाबा, मैं तेरा, मेरा कुछ भी नहीं, आप हमको स्वरक का मालिक बनाते हो, तो मैं क्यो नहीं बली हार जाऊं। मुरली की में पॉइंट, पहला पॉइंट, सदा इस नशे में रहना है, कि हम ब्रहमांड और विश्व के मालिक बन रहे हैं, हम ब्रामन ही फिर देवता बनेंगे, सेकंड पॉइंट, अपनी अवस्था मजबूत बनानी है, मौत से भी डरना नहीं है, बाप की याद में रहना है, धारना कर ओरू की सर्विस करनी है, आज का बाबा का वर्दान है हमारे लिए, बहाने बाजी के खेल को समाप्त करने वाले, मास्टर दाता पन के स्वमान धारी भव, जिन बच्चों को बहाने बाजी का खेल आता है, वह कहेंगे, ऐसे नहीं होता, तो वैसे नहीं होता, इसने ऐसा किया, सरकमस्टांस वा बात ही ऐसी थी, बाबा कहते हैं, अब इस बहाने बाजी की भाशा को समाप्त कर, दिड़ प्रतिग्या करो, कि ऐसा हो या वैसा, लेकिन मुझे तो बाब जैसा बनना है, दूसरा सहयोग दे, तो मैं संपन बनू, नहीं, इस लेने के बजाए, मास्टर दाता बन, सहयोग, स्ने, सहानुभूती देना ही लेना है, इस भावना से मास्टर दाता बन के स्वामानधारी बन जाएंगे, बाबा ने इसमें हमें समझाया है, कि हम कई बार कहते हैं, कि इसकी वज़े से मेरे साथ ऐसा होता है, वो ऐसा करता है, तब मैं ये नहीं कर पाता हूँ, तो अनेक हम बहाने बाजी बनाते हैं, लेकिन बाबा कहते हैं, सरकम्स्टांस तो कैसे भी हो, लेकिन हमें अपने आपको बदलना है, और हमें दूसरों से सयोग की कामना ना कर औरों को स्ने और सयोग हमें देना है अभी लेउता नहीं दाता बनना है स्वमानदारी बनना है स्लोगन है आज का जब मैं और मेरे पन के भाओं से वैराग्य हो तब कहेंगे बेहद के वैराग्य इसमें बाबा समझाते हैं हमें कि मैं ऐसा, मैं बहुत पड़ा लिखा मैं बहुत सुन्दर, मैं बहुत धन्वान ये जो मैं मैं के भाव आते हैं दे अभिमान से संबंदित और मेरा पन यानि ये मेरी चीज ये मेरा घर, ये मेरे बच्चे यह मेरा परिवार यह जो मेरा पन है और मैं पन है इससे बाबा कहते है जब तक वैराग नहीं आएगा तब तक हम बेहद के वैरागी नहीं बनेंगे तो बाबा ने बहुत बार हमें समझाया है मैं जब आए तो सोचना है मैं आत्मा और मेरा जब आए तो सोचना है मेरा बाबा हद के मेरे पन से जब हमें वैराग आएगा तब हम बेहद के वैरागी कहलाएंगे ओम शान्ती